दोस्तो अब सभी का हमाये चैनल में स्वागत है आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि 2020 में आप जो है अधार कार्ट कैसे जो है अपने मुवाइल के तुरू डाउनलोड कर सकते हैं बहुत ही असान तरीका जो है आपको बताएंगे इस वीडियो के माध्याम से दोस्तो काड़ी आज हम डेटेल में बात करेंगे वीडियो को आप इसकी मत कीजेगा पूरा लास तक देखेगा ताकि आपको सारी डेटेल सारी जो प्रोसेस है कैसे कैसे डाउनलोड करना है वो आप कर सके बहुत आसान तरीके से इसके साथी साथ चैनल में दोस्तों और भी बहुत और वीडियो अप्लोड हैं जैसे कि किसी भी जमीन का नक्सा कैसे निकालें कैसे देखना है देन आप जो है किसी प्रद्यश का पेंसिन लिस्ट कैसे चेक कर सकते हैं इसके साथ साथ जमीन की असली बहुता, कागाज, डेश्टिर वगएर, आप मुवाल से कैसे डाउनलोड करना है तो यह सारे वीडियो जो है दोस्तों हमारे चैनल में अल्रेडी अपलोड है अगर आपने नहीं देखा है तो इन सब वीडियो को देखिए और जितना हो सके दोस्तों इन सब वीडियो को शेर कीजिए ताकि देश का हर एक नागरिक जो है हमारे वीडियो के माध्यम से जो है काफी चीजे सीख सके दोस्तों स्टार्ट करते हैं आधार कार मुवाल से कैसे डाउनलोड करना है तो वीडियो को स्टाइट करने से पहले दोस्तों आप ये वीडियो कौन से स्टेट, कौन से जिले से देख रहे हैं ज़रूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीज़े ताकि हम यहां और भी देश के कोने कोने पे उन लोगों की मदद कर सके जो इन से बाहं से बंचित हैं इसके साथ साथ जितना हो सके दोस्तो हर बार की तरह इस बार भी आप लोग से मैं रिक्वेस्ट रहता है कि जितना हो सके उतना वीडियो को सेर कीजिए, लाइक कीजिए तो दोस्तो अब बात करते हैं आधार कार्ट जो है अपने मुवाइल में कैसे डाउनलोड करना है जी यहां इसको type करना है जो आपको blue color का यहां पे UIDAI लिखा हुआ है उसको आपको search option तो type करना है दोस्तों जैसे इसको type करेंगे तो नया platform खुल के आएगा तो देखिए कुछ इस प्रकार का platform खुल के आएगा जैसे आपना UIDAI को type किया तो देखिए यहां पे आ गया get aadhar unique identification authority of India जैसे कि यहां पे mention है देन दोस्तों आपको क्या करना है जो यहां पे get aadhar लिखा हुआ है उसको जो है आपको click करना है दोस्तों जैसे आप इसको click करेंगे तो एक नया platform खुल के आएगा तो देखिए यहां पे platform आ गया है unique identification authority of India देखिए लिखा हुआ get aadhar जैसे दोस्तों आप score नीचे करेंगे तो एक नया option खुल के आगा download aadhar करके तो download aadhar को जो है दोस्तों आपको यहां पे click करना है तो download aadhar को हम जैसे ही click करते हैं तो दोस्तों देखिए क्या खुल के आता है यहां पे जो है लिखा हुआ है कि download electronic copy of aadhar यहां पे तीन चीज दिया गया है दोस्तों आधhar number दिया गया है enrollment ID दी गई है virtual ID दी गई है तो इन तीनों option में जो चीज आपके पास है मान लिजी आपने पहले सबसे पहले जब आधार कार्ड बनाया होगा तो वहां पे जो है enrollment number मिलता है enrollment number में जो है आपका सारी चीज लिखे रहती है किस तारीक को आपने किया किस time में तो वो ID जो है आपको यहां पे डालनी पड़ती है मान लिजी अगर आपके पास आधार कार्ड है पहले सी आधार नमबर है आप आधार खोच चुके हैं तो आप जो है बारा डिजी का आधार कार्ड नमबर जो यहां पे mention करेंगे जैसे यहां पे लिखा हुआ है तो यहां पे mention करने के बाद आप further process करेंगे तो आपका download हो जाएगा लेकिन मान लिजी आपके पास आधारी नमबर नहीं है तो आपको जो है enrollment ID नमबर होगी जब आपने आधार अपना fingerprint वगरा दिया होगा तो एक slip मिली होगी उस slip में आपका enrollment ID नमबर लिखा होगा इसको click करेंगे फिर यहां पे आधार नमबर जगा enrollment ID लिखा होगा वहां पे जो है जो भी digit पूछी गए उसको आपको mention करना है ठीक है दोस्तो तब ही जो है हम आधार नमबर बताते हैं जैसे आप mention करोगे दोस्तो तो यहां पे और नीचे जाओगे इसके तो यहां पे दे दोस्तो इसको जैसे आप fill up करोगे तो नीचे जाओगे तो यहां पे send OTP का option आएगा जी हां send OTP का option आएगा तो आपको क्या करना है यहां पे OTP को मगाना है OTP किसम आएगा जो mobile number आपने दे रखा है अपने अधार के जब आप अधार के लिए गये थे तो वहां पे जो mobile number आपने दिया था उस mobile number पे जो है आपका OTP आजाएगा देन दोस्तों जैसे OTP आजाएगा तो आपको जो है OTP लिख देना है फिर इंटर OTP कर देना है इसके बाद दोस्तों देखे क्या होगा यहां पर देखे मेरा जो है मैंने प्रोसेस किया तो यहां पर कुछ इस प्रकार जो है वन टाइम पासपर जो है मेरे रेइस्टे मुवाइल नमबर पे सेंड कर दिया गया है तो मैं जो है यहां पर अपना जो अभी आया हुआ है रेइस्टेड OTP मेरे मुवाइल नमबर प यहां पर yes or no जो भी आपको क्लिक करना कर दीजिए अब देखें यहां पर मैंने जो है अपना OTP जो अभी आया है मैंने यहां पर इंटर कर दिया इंटर करने के बाद दोस्तों इसके और नीचे जाएंगे यहां पर क्विक सर्वे करके आगा उसे आप लिभी कर सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है लिए आपको जो आधार है वह डाउनलोड हो जाएगा तो देखें आधार मैं इसको क्लिक किया तो अधार ड protected है तो यहाँ पे password मागएगा दोस्तों तो password देखिए आपको कैसे लिखना है मैं आपको पता देता हूँ बहुत ध्यान से सुनिएगा बहुत से candidate को यहाँ पे problem होती है तो देखिए जैसे मानली जी आपका आपका नाम है रोहन तो आपको क्या करना है आपके नाम का starting के फोलेटर जानी कि रो एचे यह फोलेटर इसके साथ जो आपका डेट बर्थ है जैसे मानली जी आपका डेट बर्थ 1992 है ठीक है तो आपको यहाँ पे यह दो जी जी जैसे 92 है तो यहाँ जो है दो जी 92 आपको यहाँ पे mention करेंगा एक example के साथ मैं आपको यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ दो डीजिट के साथ आप जो है पूरा डीजी देखी जहाँ पर जो आपका नाम है उसका फोड लेटर और जो आपका डेट अब बर्थ है उसका पूरा लेटर जो आपको यहाँ पर को आप बता दिए कि कैसे जो है अपने मुवाई से काफी सारी सुब्धाओं का लाब ले सकते हैं दोस्तो इसके साथ साथ हमाया चैनल में और भी बहुत सारी वीडियो अप्लोड है अगर आपने नहीं देखा है तो इन सारी वीडियो को जरूर देखना ना भूलें क्योंक इसके साथ साथ दोस्तो आप जो है गौर्मेंट जॉब की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो इसके रिगार्डिंग हमाया चैनल एक और है आप वहां से जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं एजुकेशन से डिलेटेट जो है वहां वे काफी सारी इन्फॉमेशन देते हैं क्व आप उस चैनल को भी देखना ना भूलें आज के लिए बस इतना ही थैंक्स वर वाचिंग और लिसनिंग